नमस्कार साथियों, हमारे YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हम चर्चा करेंगे संविधान की प्रस्तावना यानी कि उद्देशिका के बारे में चर्चा करेंगे। प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इसका नाम है, वैसे इंग्लिश में बोलते हैं जब। देखिए विद्यार्थियों, 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा के समक्ष पेश किया गया और इस प्रस्ताव को विद्यार्थियों 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा के द्वारा पारित कर दिया। तो संविधान की प्रस्तावना से संबंधित जो प्रस्ताव लेके आए थे विद्यार्थियों, वो कौन लेके आए थे? जवाहरलाल नेहरू लेके आए थे। कब लेके आए थे? 13 दिसंबर 1946 को लेकर आए थे। और इसको पारित कब किया गया? तो 22 जनवरी 1947। तो दोनों दिनांक आप याद रखना। ये जो प्रस्तावना है विद्यार्थियों, इसकी जो प्रकृति है वो ऑस्ट्रेलिया से ग्रहण की है। कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया से ग्रहण की है। और अमेरिका का जो संविधान में सबसे पहले प्रस्तावना को शामिल किया गया था। अब इस प्रस्तावना के बारे में हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो पढ़ेंगे। प्रस्तावना संविधान का भाग है या नहीं, इससे संबंधित कौन-कौन से केस है, और पूरी प्रस्तावना, जैसे हम भारत के लोग, ये पूरी प्रस्तावना है तो इसमें कितने प्रकार के न्याय की बात कर रखी है, कितने प्रकार की इसमें स्वतंत्रताओं की बात कर रखी है, भारत शब्द इसमें कितनी बार प्रयुक्त हुआ है। तो ऐसे काफ़ी फैक्ट निकल के आते हैं यहाँ से। कई बार प्रश्न अब मैंने एग्ज़ाम में देखे हैं, गत प्रतियोगी परीक्षाओं में आपने भी कई एग्ज़ाम दी होगी, उनमें देखा होगा कि यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो इसलिए एक इम्पोर्टेंट कंटेंट मैं आपको देने की तरफ जा रहा हूँ। तो सबसे पहले अगर बात करें कुछ महत्वपूर्ण कथन प्रस्तावना के बारे में। देखो विद्यार्थियों, एक विद्वान है जिनका नाम है एन ए पालकीवाला। उन्होंने कहा कि प्रस्तावना संविधान का परिचय पत्र है। क्या है? प्रस्तावना जो है वो संविधान का परिचय पत्र है। उसके अलावा जो पूर्व न्यायाधीश रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के, जिनका नाम है एम हिदायतुल्ला यानी मोहम्मद हिदायतुल्ला, इस इन्होंने प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा है। तो एक तरफ क्या दिया जाता है विद्यार्थियों, व्यक्ति का नाम दे दिया जाता है, विद्वान का नाम, और एक तरफ उसके द्वारा जो वक्तव्य दिए गए हैं उनको कौन सा सुमेलित है कौन सा सुमेलित नहीं है, ये डायरेक्ट ही पूछ लेते हैं। इसके अलावा विद्यार्थियों, कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी यानी कि के मुंशी ने कहा कि प्रस्तावना को राजनीतिक जन्म पत्री कहा इन्होंने, इन्होंने जन्म कुंडली कहा इसे। प्रस्तावना हमारी संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य का भविष्य है। ये बातें किसने कही प्रस्तावना के बारे में? के मुंशी ने कही। इसके अलावा अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर ने प्रस्तावना के बारे में क्या कहा कि संविधान की प्रस्तावना हमारे दीर्घकालीन सपनों का विचार है। इनके अलावा देखिए विद्यार्थियों, ठाकुर दास भार्गव ने प्रस्तावना के बारे में क्या कहा है कि संविधान का सबसे महत्वपूर्ण और सम्मानित जो भाग है वो प्रस्तावना है। भारतीय संविधान की आत्मा भी कहा इन्होंने भी कहा। इन्होंने इसे भारतीय संविधान की कुंजी, आभूषण, एक उचित स्थान जहां से कोई भी संविधान का मूल्यांकन कर सकता है, ये सारी बातें कौन कहता है? ठाकुर दास भार्गव कहता है। अर्नेस्ट बार्कर ने क्या कहा है? संविधान की प्रस्तावना को लिखने वालों को राजनीतिक बुद्धिजीवी कहकर अपना सम्मान देते हैं। संविधान की कुंजी इनकी पुस्तक है principle of social and political theory 1951 की शुरुआत में उल्लेख किया है कि ये संविधान की कुंजी है। इसके अलावा विद्यार्थियों, प्रस्तावना संविधान निर्माताओं के विचार जानने की कुंजी है, नो डाउट, इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं करना चाहिए आपको, इसलिए इसे संविधान की कुंजी भी कहा जाता है। अब जो प्रस्तावना है वो क्या है देखिएगा। ये आ, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1946 ईस्वी मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। विद्यार्थियों, I S pre जैसे एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बन चुका है, इनको क्रम से जमाना था, तो सबसे पहले अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित आता है, ध्यान रखना। ये जो प्रस्तावना है विद्यार्थियों, जैसे हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी बनाना चाहते हैं, तो विद्यार्थियों इसमें जो भारत शब्द है ना, दो बार आया है। कितनी बार आया है? दो बार। ये भारत रहा। अब ये इन शब्दों का सबका अलग-अलग अर्थ है। जैसे न्याय है तो न्याय में तीन प्रकार के न्याय की बात कर रखी है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की हुई है। अगर स्वतंत्रता की बात करें तो पांच प्रकार की स्वतंत्रताओं के बारे में इसमें लिखा हुआ है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की बात की गई है। इसके अलावा जो संविधान बना उसकी तारीख यहाँ पे आ जाती है 26 नवंबर उन्नीस सौ छियालीस, सॉरी छियालीस नहीं है विद्यार्थी, ये उनचास है, ये गलती से इसमें मिसप्रिंट है, 1949। आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है, छियालीस नहीं है विद्यार्थी, इसको काट लेना, ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखिएगा, प्रस्तावना के चार तत्व कौन कौन से हैं? तो प्रस्तावना के विद्यार्थियों चार तत्व है, संविधान के अधिकार का स्रोत, भारत की प्रकृति और संविधान के उद्देश्य और संविधान तैयार होने की तिथि। तो संविधान तैयार होने की तिथि क्या है? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। यहाँ तो ठीक कर दिया मैं गलती से, छः की जगह नौ, नौ की जगह छः दब गया। प्रस्तावना कहती है, देखो संविधान के अधिकार का स्रोत का क्या मतलब है। प्रस्तावना कहती है कि संविधान भारत के लोगों की शक्ति अधिग्रहित करता है। प्रकृति से क्या तात्पर्य है, ये घोषणा करती है कि भारत एक संप्रभु समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणतांत्रिक राज व्यवस्था वाला देश है। विद्यार्थियों, संविधान के उद्देश्य से क्या तात्पर्य है? न्याय, स्वतंत्रता, समता और बंधुता संविधान के उद्देश्य हैं।
इसके अलावा अगर इस प्रस्तावना के मुख्य शब्दों की बात करें कि इसमें मुख्य मुख्य शब्द कौन सा है, तो संप्रभुता मुख्य शब्द है, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, गणराज्य, न्याय, स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व, ये इस प्रस्तावना के मुख्य मुख्य शब्द है। हालांकि मैंने इनको हाईलाइट भी कर रखा है, देख लीजिए आप अलग अलग कलर से कर रखा है इनको हाईलाइट, ठीक है ना। आगे देखिएगा विद्यार्थियों, अब इस प्रस्तावना में देखिए ये जो शब्द आया है, ये जो वाक्य आया है, हम भारत के लोग, हम भारत के लोग, इससे क्या तात्पर्य है? तो इससे विद्यार्थी देखो लिखा हुआ है हम भारत के लोग, जैसे हम भारत के लोग, इससे तात्पर्य अंतिम शक्ति जनता में निहित होती है। हम भारत के लोग से क्या तात्पर्य है? इससे तात्पर्य है अंतिम शक्ति जनता में नियुक्त होती है। और ये जो हमने ग्रहण किया है वो कहाँ से ग्रहण किया गया है? संयुक्त राष्ट्र संघ का जो चार्टर है उससे हमने ये ग्रहण किया है। इसके अलावा एक शब्द आया इसमें विद्यार्थियों, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, या संप्रभुता भी कहते हैं या सार्वभौमिक संपन्न भी कहते हैं इसे। तो ये क्या है? भारत आंतरिक और बाहरी मामलों में पूर्ण रूप से स्वतंत्र है, किसी के दबाव में नहीं, ध्यान रखना, आंतरिक मामला हो चाहे बाहरी मामला हो उसमें पूर्ण रूप से स्वतंत्र है, इसलिए उसको क्या कहा गया है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। संविधान की प्रस्तावना का सबसे अगर मुख्य शब्द एक ही शब्द पूछे आपसे तो क्या बताना आपको? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बताना है। और संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न विकल्प में नहीं हो, संप्रभुता हो तो भी राइट है, या सार्वभौमिक संपन्न हो तो भी राइट है। कोई सा एक शब्द आएगा, तीनों शब्द एक साथ नहीं आएंगे। इसके अलावा बात करें समाजवादी की, देखिए समाजवादी यदि उत्पादन के साधनों पर सरकार का नियंत्रण होता है तो उस व्यवस्था को समाजवादी व्यवस्था कहा जाता है विद्यार्थियों। और ये हमारी मूल प्रस्तावना में ये शब्द नहीं था, इसको बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत इसको जोड़ा गया था। देखिए विद्यार्थियों, बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत तीन शब्द जोड़े गए थे, एक तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ये तीन शब्द जोड़े गए हैं। आगे देखिएगा, जो समाजवादी वाली बात है विद्यार्थियों, वो नीति निर्देशक तत्वों में भी हमें देखने को मिलती है। नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख मिलता है भाग चार में मिलता है, और आर्टिकल बात करें तो 36 से लेकर इक्यावन तक के आर्टिकलों के बीच में हमें समाजवादी जैसे सिस्टम का पता लगता है वहाँ पे। इसके अलावा विद्यार्थी उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की जो नई आर्थिक नीति थी 1991 में, उसमें थोड़ा लचीला बना दिया था इस सिस्टम को। अगर हम बात करें पंथ निरपेक्षता, या इसी को हम कहते हैं धर्म निरपेक्षता, पंथ निरपेक्षता का हो चाहे धर्म निरपेक्षता का हो, बात एक ही है। राज्य यानी कि भारत का अपना कोई धर्म नहीं होता है, लेकिन व्यक्ति स्वतंत्र है कि वो किसी भी धर्म को अपना सकता है। और इस पंथ निरपेक्षता वाला जो शब्द है विद्यार्थियों, इसको भी बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा था। और ये पंथ निरपेक्षता या धर्म निरपेक्षता हमें कहाँ पर दिखाई देता है, तो ये जो मौलिक अधिकार है विद्यार्थियों उसमें दिखाई देता है। भाग तीन में मौलिक अधिकारों का उल्लेख कर रखा है और उसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, तो वहाँ पर हमें सीधा सीधा दिखाई देता है अनुच्छेद 25 से लेकर 28 के बीच में, आराम से हम देख सकते हैं उसको।
अब आता है लोकतंत्रात्मक। लोकतंत्रात्मक का मतलब जैसे हमारे यहाँ प्रधानमंत्री होता है विद्यार्थियों। इसके अलावा एक अब्राहिम लिंकन की एक वक्तव्य है, जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन। तो ये वक्तव्य किसका विद्यार्थियों? अब्राहिम लिंकन का है। यहाँ पर लोकतंत्र प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों प्रकार का लोकतंत्र पाया जाता है हमारे यहाँ पे। इसके अलावा विद्यार्थियों 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने एक वक्तव्य बोला था। ये वक्तव्य कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्या वक्तव्य था इनका? राजनीतिक लोकतंत्र तब तक स्थायी नहीं बन सकता जब तक कि उसके मूल सामाजिक लोकतंत्र नहीं हो। ये वक्तव्य किसका विद्यार्थियों? डॉक्टर बी आर अंबेडकर का ये वक्तव्य है। और उन्होंने कब दिया था? 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये दिया था। एक शब्द आता है विद्यार्थियों प्रस्तावना में, गणराज्य। क्या आता है? गणराज्य। गणराज्य से तात्पर्य है राष्ट्रपति। हमारा जो राष्ट्रपति होता है वो पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है और अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है। भारत का राष्ट्राध्यक्ष जो निर्वाचित होता है, ना कि वंशानुगत। जैसे ब्रिटेन में क्या होता है विद्यार्थियों, वंशानुगत होता है, ध्यान रखना, मतलब राजा का बेटा ही राजा बनता है। इंडिया में ऐसा नहीं है विद्यार्थियों। अमेरिका में जो राष्ट्रपति के चुनाव होते हैं वो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों प्रकार से होते हैं। अगर बात करें न्याय, इस प्रस्ताव में विद्यार्थियों तीन प्रकार के न्याय की बात कर रखी है। और तीन प्रकार का न्याय कौन सा है? सर, मतलब सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, ये तीन प्रकार के न्याय की बात की हुई है। तो प्रस्तावना में पूछा जाए आपसे कितने प्रकार के न्याय की बात करेगी तो तीन। कौन कौन सा? सर बोल देना, एस ए आर सर। सामाजिक, हालाँकि एस आई आर होता है सर, वो बात एक अलग है, हम ट्रिक को सीखना चाह रहे हैं। तो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तीन प्रकार के न्याय हैं। और न्याय की अवधारणा जो इस प्रस्तावना में ली गई है वो कहाँ से ग्रहण की गई है विद्यार्थियों? 1917 की जो रूस की क्रांति थी उससे हमने ग्रहण किया है। इनकी सुरक्षा मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक सिद्धांतों के जरिए की जाती है विद्यार्थियों। जो न्याय हैं तीन प्रकार के, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, तो मौलिक अधिकारों में भी न्याय की बात करते हैं, नीति निर्देशक सिद्धांतों में भी हम न्याय की बात करते हैं। प्रस्ताव में तीन प्रकार के न्याय का उल्लेख मिलता है, ये बात बोल दी मैंने, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। समाजवादी व्यवस्था के विद्यार्थी जो समर्थक थे उनमें नाम आता है जवाहरलाल नेहरू का और सुभाष चंद्र बोस का। और राजस्थान इंडिया में पूछा जाए वर्तमान में कौन सी व्यवस्था विद्यार्थियों, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है इंडिया में। अगर हम स्वतंत्रता की बात करें तो प्रस्तावना में पांच प्रकार की स्वतंत्रताओं का उल्लेख किया हुआ विद्यार्थियों। कितने प्रकार की? पांच प्रकार की स्वतंत्रताओं का उल्लेख किया गया है। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। तो पूछा जाता है प्रस्तावना में कौन सा स्वतंत्रता के उल्लेख कर रखा है, किसका नहीं किया हुआ है, तो ये पांच प्रकार याद रख लेना आप। तो विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। लोगों की गतिविधियों पर किसी प्रकार की रोक टोक नहीं होना, साथ ही व्यक्ति के विकास के लिए अवसर प्रदान करना ही क्या कहलाता है विद्यार्थियों? स्वतंत्रता कहलाता है। और ये स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की जो अवधारणा ग्रहण की है वो फ्रांस की क्रांति से ग्रहण की है, जो कि 1789-99 के आसपास हुई थी विद्यार्थियों। तो ये फ्रांस की क्रांति से ग्रहण किया है, ठीक है। तो ये भी पता होना चाहिए कौन सा शब्द हमने कहाँ से ग्रहण किया है।
इसके अलावा जो समता है, समता का मतलब क्या है? समाज के किसी भी वर्ग के लिए विशेषाधिकार की अनुपस्थिति और बिना किसी भेदभाव के हर व्यक्ति को समान अवसर प्रदान करने के उपबंध है। समता तीन आयामों पर काम करता है, नागरिक, राजनीतिक और आर्थिक। और अगर इसके हम आर्टिकल देखें तो कौन कौन से आर्टिकलों में हमें समता दिखाई देता है, तो अनुच्छेद 15, 16, 17, 18, इसके अलावा 39 और 325 और 326 में ये हमें दिखाई देती समता, जैसे शब्दावलियों का प्रयोग किया गया है। समता के जो भावार्थ है वो वहाँ पर छिपे हुए हैं। इसके अलावा आता है एक बंधुत्व। बंधुत्व का मतलब होता है भाईचारे की भावना। इसके अलावा जो भाईचारे की भावना है वो विद्यार्थियों हमें जो मूल कर्तव्य है, मूल कर्तव्य का उल्लेख मिलता है भाग चार क में। किसमें मिलता है? भाग चार क में मिलता है। और उसके भी आर्टिकल कौन से में मिलता है? इक्यावन क में मिलता है विद्यार्थियों। इसमें दो बातें होती है, व्यक्ति का सम्मान करना और देश की एकता और अखंडता का ध्यान रखना। अखंडता शब्द विद्यार्थियों बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा गया था। मैंने बताया आपको कि बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत तीन शब्द जोड़े गए हैं, सपा, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और एक अखंडता। अखंडता नाम आ जाता है इसमें। नोट, संप्रभुता, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता, लोकतंत्रात्मक गणराज्य भारत की संविधान की प्रकृति को बताते हैं। तो प्रकृति को कौन कौन से शब्द बताते हैं विद्यार्थियों? कि भारत के जो संविधान है उसकी प्रकृति कैसी होगी? समाजवादी, पंथ निरपेक्षता, लोकतंत्रात्मक। अगर बात ये तो अलग हो गया कि ये कोई आपका काम का नहीं है। संविधान के एक भाग के रूप में प्रस्तावना है, मतलब संविधान का भाग है या नहीं है, इस बात को लेकर काफ़ी विवाद चला था विद्यार्थियों। तो विवाद यह है कि संविधान का भाग है या नहीं है, पहली बात तो। तो आज वर्तमान में अगर हम बात करें तो इसको हम संविधान का भाग मानते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में क्या हुआ, एक केस आया था विद्यार्थी सुप्रीम कोर्ट में, और उस केस का नाम था बेरूबारी संघवाद, 1960 का केस था। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय देते हुए कहा था कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। तो कौन से केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है? तो बेरूबारी वाद था, बेरूबारी बाद वाला जो केस था विद्यार्थियों 1960 का, उसमें कहा था। फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट का एक और केस में निर्णय आया और उस केस का नाम था केशवानंद भारती बनाम केरल सरकार वाद 1973। तो विद्यार्थी संवैधानिक पीठ ने यह फैसला सुनाया था और इसमें कहा था, इस वाद में कहा गया था कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। क्या कहा गया? संविधान का भाग है विद्यार्थी प्रस्तावना। और इतना और कह दिया कि इस प्रस्तावना में संशोधन भी किया जा सकता है, लेकिन इसके मूल ढांचे में परिवर्तन नहीं किया जा सकता। अब मूल ढांचा संविधान का क्या होता है, तो इसका तो निर्णय सुप्रीम कोर्ट ही करता है, हम कोई भी नहीं बता सकते ये संविधान का मूल ढांचा है या नहीं है। तो प्रस्तावना का मूल ढांचा क्या होगा इसको हम डिसाइड नहीं कर सकते, इसको डिसाइड कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट करेगा।
दूसरी बात यह विद्यार्थियों कि जो अब तक एक बार संशोधन हुआ है और वो हुआ बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, और उसके तहत तीन शब्द जोड़े गए, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द जैसे जोड़े गए हैं। हटाया कुछ नहीं गया बल्कि जोड़ा ही गया है। इसके अलावा विद्यार्थियों एक और केस है एल I C of India मामला 1995। तो उन्नीस सौ पचानवे का एक और मामला था, सुप्रीम कोर्ट ने उसमें क्या कहा अपने निर्णय में, तो उसने कहा प्रस्तावना संविधान का आंतरिक हिस्सा है। तो दो केस आपके सामने ऐसे आ गए कि संविधान का भाग है, और एक केस ऐसा आया कि जिसमें संविधान का भाग नहीं बताया इसको, किसको, प्रस्तावना को। प्रियम्बल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है, ये बात कौन सा केस कहता है, बेरुबारी केस कहता है, और कब का है, 1960 का। तो ये तीन केसों की सन याद रखना आप, 1960, 1973 और 1995। ठीक है, आगे देखिए विद्यार्थियों और क्या लिखा हुआ है, प्रस्तावना न्यायालय में वाद योग्य नहीं है। कि इस प्रस्तावना के शब्द अगर लागू नहीं हो रहे हैं तो उसको लेके आप कोर्ट में, कोर्ट में जाके चैलेंज नहीं कर सकते उस बात को। ठीक है, ये बात जो मैंने अभी बोली थी आपको, ये सामने आगे नोट डाल के लिखा हुआ, प्रस्तावना में अब तक एक बार ही संशोधन हुआ है, वो भी बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, और उसके तहत तीन शब्द जोड़े गए हैं। सपा, सब एस का मतलब है समाजवादी, क्या विद्यार्थियों, समाजवादी, और पी का मतलब है पंथ निरपेक्षता, और ए का मतलब है अखंडता। ठीक है, तीन शब्द जोड़े गए हैं जो मूल प्रस्तावना में नहीं थे। तो मूल पर आपसे पूछा जाए मूल प्रस्तावना में कौन से शब्द नहीं थे, तो समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता जैसे शब्द नहीं थे। और पंथ निरपेक्षता की जगह पर हम कौन सा शब्द यूज ले लेते हैं, तो वो ले लेते हैं धर्म निरपेक्षता भी ले लेते हैं। एक फैक्ट है विद्यार्थियों कि प्रस्तावना में संशोधन की संभावना है या नहीं है, तो बिल्कुल है, अभी बताया आपको। प्रस्तावना संविधान का भाग है, अर्थात इसके मूल ढांचे में कोई संशोधन नहीं किया जा सकता, लेकिन वैसे संविधान संशोधन किया जा सकता है। अब तक एक बार संशोधन हुआ है, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। ठीक है, इसके अलावा कुछ फैक्ट है विद्यार्थियों, वर्तमान में भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है, और जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जो न्याय वाली अवधारणा है वो रूसी क्रांति से ली गई है, 1917 में ली गई है, 1917 की जो रूसी क्रांति थी उससे। और स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की अवधारणा फ्रांस की क्रांति 1789 से ग्रहण की गई है। संप्रभुता, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता, लोकतंत्रात्मक गणराज्य भारत की संविधान की प्रकृति को बताते हैं। ये रिपीट हो गया विद्यार्थियों। अब विद्यार्थियों कुछ और फैक्ट है उनके बारे में जान लेते हैं हम। पाकिस्तान ने 1956 तक ब्रिटिश डोमिनियन रहा था। पाकिस्तान कब तक रहा विद्यार्थियों? 1956 तक ब्रिटिश डोमिनियन रहा था। और भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था 1945 में। नाकारा बनाम भारत संघ केस चला था 1983 को। नोट, धर्म के प्रति राज्य के जो व्यवहार होते हैं वो तीन प्रकार का व्यवहार बताया गया है विद्यार्थियों। कितने प्रकार का बताया है? तीन प्रकार का। एक तो नास्तिक राज्य, एक सैद्धांतिक राज्य, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य। नास्तिक राज्य किसे कहते हैं? जो सभी धर्मों का विरोध करता है उसे नास्तिक राज्य कहते हैं। सैद्धांतिक राज्य किसे कहते हैं? इस ऐसा कोई देश या राज्य जिसका अपना विशेष धर्म होता हो। यहाँ राज्य का मतलब देश से ही होता है, ध्यान रखना पॉलिटिकल साइंस में ज़्यादातर।
तो अपना विशेष धर्म होता है उसको हम सैद्धांतिक राज्य कहते हैं। जैसे नेपाल देश का खुद का अपना धर्म है, बांग्लादेश का है, बर्मा का है, श्रीलंका है, पाकिस्तान है, इनका सबका अपना विशेष धर्म होता है, इसलिए इनको सैद्धांतिक राज्य हम करते हैं। धर्मनिरपेक्ष राज्य किसको कहते हैं? धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष राज्य किसको कहते हैं? वो धर्म के मामले में तटस्थ रहते हैं, जैसे भारत और अमेरिका, इनका खुद का कोई निजी वो नहीं है विद्यार्थियों, धर्म नहीं है। ये कहते हैं आप भारत यहाँ रहने वाले जो लोग हैं वो किसी भी धर्म को अपना सकते हैं। डेमोक्रेसी नाम आपने सुना है, डेमोक्रेसी दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना, डेमोस और क्रारिया। और डेमोस का मतलब होता है लोग और क्रारिया का मतलब होता है शासन। तो विद्यार्थियों इस प्रकार ये जो प्रस्तावना वाली चर्चा थी वो हमने कंप्लीट की। तो विद्यार्थियों बहुत कम समय में हमने संविधान की प्रस्तावना और उद्देशिका को पढ़ लिया। अगर इसको आप रिवीजन की दृष्टि से भी पढ़ते हैं, अगर आपको ऑलरेडी जैसे संविधान की प्रस्तावना के बारे में सब कुछ आता है, इतने जल्दी आप रिवीजन कर सकते हैं हमारी पीडीएफ के ज़रिए। तो विद्यार्थियों उम्मीद कर रहा हूँ आपको मेरे कंटेंट बहुत अच्छे लगे होंगे। कैसे लगे आप भी एक बार कमेंट्स करके प्लीज़ बताइएगा। और मैं कोशिश करूँगा कि इंडियन पॉलिटिकल साइंस हो चाहे राजस्थान पॉलिटिकल साइंस हो, उसके जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपको दूँ, कैसे भी करके यूट्यूब के ज़रिए दूँ। मेरे पास जो सुविधाएँ उपलब्ध है उनके ज़रिए मैं आप तक पहुँचाऊँगा। Thank you मित्रों, आपने इतना आपका कीमती समय दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.